हे गाइस, पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया था कैसे आप एक इमेज में पेंटिंग इफेक्ट डाल सकते हो और अभी जो इमेज आपके सामने ओपन किया हुआ है यही वो इमेज है जिसको मैंने पहले एग्जांपल के तौर पे इस्तेमाल किया था, आपको शायद याद होगा। तो और आज इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक action file प्रोवाइड करूंगा जिससे आप सिर्फ वन क्लिक में ही ऐसी पेंटिंग इफेक्ट किसी भी एक इमेज में डाल सकते हो। तो चलो दोस्तों, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप ये समझा देता हूँ कैसे आप इस action file को इंस्टॉल करोगे और उस action file के मदद से आप कैसे किसी भी एक इमेज में बस वन क्लिक में ही अपना पेंटिंग इफेक्ट को डाल सकते हो। बेसिकली ये जो मैंने पहले वाला जो tutorial था, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन से उस tutorial को पहले देख लो। इससे क्या होगा, आपका इस चीज़ के पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैंने वहाँ पर आपको अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट को समझा दिया था, ठीक है। और आज इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ वो action file को प्रोवाइड कर रहा हूँ और आपको बस इसको चलाना और इंस्टॉल करना कैसे है वो मैं आपको दिखा दूंगा। तो बस आपको यहाँ पर आपको एक action पैनल देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर अपना action जो file मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उसको बस आपको यहाँ पर इंपोर्ट करना पड़ेगा। अगर आपको यहाँ पर action पैनल नहीं दिख रहा है तो सिंपली आप विंडोज़ पे आओ। विंडोज़ पे आने के बाद यहाँ पर आपको देख पाओगे एक action नाम का ऑप्शन है। आप ऑल्ट एफ नाइन दबाकर भी यहाँ पर आ सकते हो, ठीक है। तो जैसे कि मैं अभी ऑल्ट एफ नाइन दबा रहा हूँ, ये अभी मेरे सामने ओपन हो चुका है, ठीक है। तो बस आपको उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, बस इसके ऊपर क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा लोड एक्सेस नाम का, ठीक है। और मैं अभी डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दिया हूँ, वहाँ से आपको ये वाला file को डाउनलोड करना है, painting effect one by D S, ठीक है। तो बस इसको क्लिक कीजिए, लोड कीजिए और यहाँ पर ये action file यहाँ पर शो हो जाएगा। अगर आप पर आपका चेक नहीं किया है तो आप इस, इसको यहाँ पर क्लिक करके चेक कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ठीक है। तो ऐसा करके आपको इसको चेक करना पड़ेगा। चेक करने के बाद यहाँ पर आपको एक एरो मिलेगा, इसको क्लिक कीजिए। उसके बाद नीचे आपको action file को देखने को मिलेगा। बस इसके ऊपर आपको बस यहाँ पर प्ले के ऊपर टच करना है, मतलब क्लिक करना है। बस आपको कुछ नहीं करना। अगर आपका इमेज में कुछ चेंजेस करनी है तो बस यहाँ, यहाँ पर आप कुछ चेंजेस कर सकते हो, नहीं तो बस एंटर दबाते जाओ और ये काम अपना आप करते जाएगा, ठीक है। आपको कोई चेंजेस यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से, ठीक है। बस आप यहाँ पर एंटर दबाते जाओ, जो कि एक के बाद एक आएगा, आपका एक एवरेज रिजल्ट यहाँ पर जरूर जरूर प्रोवाइड कर देगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे होता है। बस आप एक के बाद एंटर दबाते जाओ। मेरे ख्याल से मतलब आप अगर माउस से कर रहे हो तो ओके दबाओ, और अगर कीबोर्ड से कर रहे हो तो बस एंटर पे एंटर दबाते जाओ। तो गाइस अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हो हम लोगों का फाइनल रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है और मैं अभी यहाँ पर आपको जूम करके दिखाता हूँ कि रिजल्ट कैसा दिख रहा है ये, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो ये रहा हम लोग का फाइनल रिजल्ट, ठीक है। और मैं आपको क्या काम करता हूँ, इसको एक बार हाइड करके दिखा देता हूँ। देखो ये था पहले वाला रिजल्ट और ये है फाइनल रिजल्ट, ठीक है। मुझे लगता है आपको ये दिखने में सच में काफी ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा, ठीक है ना। तो ये था पहले वाला रिजल्ट और ये है फाइनल रिजल्ट ये action file को ऐड करने के बाद, ठीक है। तो चलो अब हम लोग देखते हैं कि ये दूसरे पिक्चर में कैसा काम करता है। चलो तो गाइस यहाँ पर मेरे पास एक बाहुबली का पिक्चर है, तो चलो देखते हैं कि इसके ऊपर हम लोग ये action को कैसे काम में लेते हैं। तो बस आपको क्या करना है, बस यहाँ पर कुछ चेंजेस नहीं करना, बस बैकग्राउंड लेयर के ऊपर ही आपको यहाँ पर action file को लेकर बस इसको प्ले कर देना है और ये अपना काम ऑटोमेटिकली चालू कर देगा।
तो गाइस जैसे कि आप अभी यहाँ पर देख पा रहे हो ये action file का काम खत्म हो चुका है। तो मैं आपको एक बार बिफोर आफ्टर इफेक्ट दिखा देता हूँ। तो ये था मतलब पहले वाला इमेज और ये था action file को करने के बाद। बहुत अच्छी लग रही है गाइस, बहुत अच्छी लग रही है गाइस दिखने में। देखो ये painting Effect सच में काफी ज्यादा अच्छा लग रही है और ये बहुत अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है। सो गाइस इसके बाद मैंने और भी बहुत सारे इमेजेस के ऊपर इसको ट्राई किया, जैसे कि आप ये भी यहाँ पर देख पा रहे हो ये था ओरिजिनल इमेज, ठीक है। इसके ऊपर मैंने ये action file को ट्राई किया और आखिर में मुझे ये वाला रिजल्ट मिला और मुझे भाई काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है ये रिजल्ट, मुझे इससे कोई शिकायत भी नहीं है, इफेक्ट अच्छा है। उसके बाद मैंने इस बर्ड के ऊपर ट्राई किया, सॉरी इसको मैं बस हटा लेता हूँ। और ये था पहला मतलब बर्ड की पिक्चर जो ओरिजिनल पिक्चर था और ये वाला आफ्टर इफेक्ट, ठीक है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर ट्राई किया, ये एक फ्लावर की पिक्चर है जैसे कि आप देख पा रहे हो, इस, ये इसका ओरिजिनल इमेज था और आखिर में ऐसा रिजल्ट हम लोग को मिला है। तो देखो आपको कैसा अच्छा लगती है, मुझे तो ये अच्छा ही लगा, उस मुझे इससे उतना ज़्यादा कोई शिकायत नहीं है। वैसे आप इसके ऊपर भी और ज़्यादा एडिटिंग कर सकते हो, आप यहाँ से इसके ऊपर थोड़े और डिटेलिंग्स भी ऐड कर सकते हो। हाई पास में आकर ओके दबा दो, इसको इसके ऊपर लेकर जाओ, बैकग्राउंड करा देते हैं, इसके ऊपर लेकर आते हैं। इसके बाद हम लोग इसको ओवरले कर देते हैं, तो बस थोड़ा और डिटेलिंग्स यहाँ पर और आ जाएगा और दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। जैसे देखो ये जो एडिट के बाद वाला इमेज था और ये थोड़ा और डिटेलिंग्स डालने के बाद, तो देखो आपको कैसा अच्छा लग रही है। मुझे तो इससे उतना ज़्यादा शिकायत नहीं है। तो देखो डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए stay innovative and be creative.